अलो फ्रेंड्स मैं प्रेम लता शर्मा अपने नए वीडियो में आपका स्वाधत करती हूँ आज इस नए वीडियो में बोश का कट आफ मिशीन जी सियो टू टू टी प्रोफेशनल लेकर आई हूँ जो कि सूटेबल है, वेल्डर्स के लिए, सरीय काटने वालों के लिए और इंडॉस्ट्रिस के लिए फ्रेंड्स इस प्रोड़क्त के बारे में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इसका पावरफुल कटिंग पर्फॉर्मेंस है, जो लोहे को मखन की तरह काट देता है, तफ कटिंग को असान बना देता है तो फ्रेंड्स यदि आप मेरा वीडियो फर्स टाइम देख रहे हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बैल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन जो है, सबसे पहले आप तक पहुन सकें फ्रेंड्स आज इस वीडियो में हम इस प्रोड़क्ट की जो है अनबॉपसिंग करके दिखाएंगे, इस प्रोड़क्ट की पूरी टेकनिकल जानकारी देंगे, यदि आप भी इस प्रोड़क्ट में इंट्रस्ट रखते हैं, इसकी पूरी टेकनिकल जानकारी प्रापत कर करना चाहते हैं तो मेरे इस वीडियो को जो है एंड तक जरूर देखिए गा बिना टाइम वेस्ट करें हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं लेटर स्टार्ट तो फ्रेंड यह हमारा बोश का प्रोफेशनल मैटल कट अफ सौ है मॉडल GCO 220 जो कि न्यू वर्जन ओफ GCO 200 है बहुत कम लोग यह जानते हैं कि बोश ने जीशियो 200 मॉडल जो है बंद कर दिया है और नया मॉडल GCO 220 जो है लॉंच किया हुआ है जिसमें जो है कुछ फीचर् जो है 2000W से 200W इसका कर दिया है नए मॉडल में तो इसके कुछ डॉडी में डिजाइन में कुछ चेंजिस करी है और बाकी इसमें अल्मोंस सेम ही है तो चली फैंस ये इसका आउटर बॉक्स है ये मैं आपको दिखाती हूं जिसमें इस मशीन को रखा गया है तो अभी हम इसको को पहाती आउटर बोक्स में इसको रखा गया है तो अभी हम इसको फोल करके आपको अंजर दिखाते हैं कि आपको क्या-क्या मिलने वाला है जो हुआ भाती बडिया पैकिंग करा आ है तो प्राट बिल्चि के उभल सेफिल इसके अंदर पैकिंगरा हुआ हुआ है इसके पहले इसके अंदर यह आपको बता देती हूँ यह इसका वरंटी कार्ड है यह दिखिए 6 मंस का जो है प्रोड़क्ट के उपर वरंटी है यह दिखिए इसका यूजर मैनुवल दिया हुआ है कि इस प्रोड़क्ट को अपरेट करना है कि चली फ्रेंजर मिशीन को निकाल करके आपको दिखाती हूँ कि किस्तना का यह मिशीन है प्रेंजर देखिए कितना बढ़िया जो है इसका बिल्ड क्वाल्टी है इसका जो है चारो तरफ से ब्रुमा करके मैं आपको इसका 3D व्यू दिखाती हूँ पहले कि यह लुक वाइस देखने में कितना बड़िया डिजाइन बनाया हुआ है बोश के द्वारा यह दिखिए जरह इसका हम आपको सारा व्यू दिखाते हैं कि यह हम जो है इस पर अगर आप देखेंगे तो इस पर पूरा टेकनिकल स्पेसिफिकेशन भी दे रखा है यह दिखिए बोश का जो है इसका मॉडल इसमें दिया हुआ है जीस्यो तूट्वेंटी और इसको इसका जो है पावर भी इस पर स्पेसिफाई है बाइसो वाट का है वी डूटी चॉपसा है जिसकी नो लोड स्पीट जो है 3800 रेवलिशन पर मिनट है और इसमें जो डिस्क आपका जो ब्लेड जैसे की इसमें देखिए ब्लेड आपका लगा हुआ है मैं आपको दिखाती हूँ इसका ये देखिए फ्रेंज जो इसमें ये ब्लेड लगा हुआ है इसके डैमेंशन भी मेंशन करी है कि इसमें जो ब्लेड लगना है 355 mm डायमीटर होना चाहिए और जो उसका बोर है वो 25.4 mm इसका बोर होना चाहिए तो चलिए फ्रेंस इस प्रोडक्ट को जो है कि करके सारे पीचर आपको दिखाती हूँ सबसे पहले आता है इसका एलेक्रिक कोड जो की 2 मिटर लेंथ में दिया हुआ है काफी अच्छी पॉलिटी का इसमें एलेक्रिक कोड लगा हुआ है हमारा तो फ्रेंड्स यह देखिए यह इसका ओन ओफ स्विच है यह देखिए इसको ओन करके यहां पर साइड पर लॉग भी बना हुआ है मैं आपको पुरा आराम से दिखाती हूँ और उसके बाद ऑपरेट करके भी दिखाऊंगी फ्रेंड्स यह देखिए इसमें जो है यह हमारा स्विच है तो इसको जो है ओन करके हम इसना से लॉक कर देंगे तो यह हमारा ओन पोजिशन पे रहेगा और जब हमें ओफ करना है तो हमें हलका सा प्रेस करना है तो यह रिलीज हो जाएगा तो फ्रेंड्स अभी जो है इसमें आपको मैं और दिखाते हूँ यहां यह उपर को उट जाता है जब हम यहां से इसको release करते हैं तो friends इसमें देखिए यह springs लगे हुए हैं यह springs की वज़ा से जो है जब हम इसको continue काम करते हैं इस machine से तो बिल्कुल भी fatigue मैसूस नहीं होता जब हम इसमें continue काम करते रहते हैं तो इससे जो है इसकी movement कार्बन आप अपने चेंज कर सकते हैं friends इसके बाद जो है इस machine के साथ आप देखेंगे तो एक blade बिल्कुल free company को देती है इसमें जो है यह 14 इंच काट-off blade जो है यह बिल्कुल free है इसके साथ तो इसको blade को लगाना कैसे है खोलना कैसे हो हम आपको दिखा देते हैं इसमें एक L-key दिया हुआ है आप देखेंगे यह इसके base पे जो है यह एक L-key दे रखा है हमे जिसकी मदद से जो है हम इस blade को खोलेंगे तो आपको खोलना और लगाना हम सिखा देते हैं कि कैसे इसमें लगाना है तो फ्रेंड्स इसमें जो है blade कैसे लगाना खोलना है वो मैं आपको दिखा देती हूँ यहाँ पर आप अगर देखेंगे तो यह spindle lock दिया हुआ है इस spindle lock को जो है हम प्रेस करेंगे इसको प्रेस करने के बाद जो हमें L-key दी हुई है दूसरी तरफ आप देखेंगे तो L-bolt लगा है जिसको की spindle lock करने के बाद हमें खोलना है तो इसको खोलने के बाद जो है इसको खोलने के बाद बोल्ट को खोलने के बाद जो है इसके अंदर washers है washers खोलके हमारा blade जो है खुल जाएगा जो है इसमें और इसी same procedure से जो हम blade लगाएंगे तो अभी हम इसको लगा करके भी आपको दिखा देते हैं आप blade लगाएंगे ब्लेट के बाद जो है washers लगाएंगे washer के उपर जो है आप nut लगाओगे और फिर से spindle लॉक करके जो है इसको टाइट करेंगे हमें तो फ्रेंड्स ब्लेट लगाते टाइम जो है उसको अब बिल्कुल अक्छे से टाइट कर दें उसमें बिल्कुल भी प्ले नहीं रहना चाहिए उस पिंडल लॉक करके हम जो है उसको completely टाइट कर देंगे ब्लेट को तो फ्रेंड्स यह हमारा ब्लेट जो है इस तरह से जो है हम इस लगाते हैं और खोलते हैं उसके बाद जो है हमने कटिंग जॉब कैसे लगाना है बेस पर वह भी आपको दिखा देते हैं मिस्टरेंड्स इसमिches जो कि जॉब लगाना बहुत है हम जो है इस जुब करेंगे ठीक है रखे ट्राइंगे अपने जॉब तकी कि यह ब्लाग स एम ऊपन करेंगे और जौब को जो जो है हम इसको जौब को यहां पे टाइड कर देंगे और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि यहां पे जु है हम डीघ्री में भी इसमें कुछ तो आप यह दिखिए डीजी तो इस चीज को आप आगे भी मूज कर सकते हैं एकॉर्डिंग तू दा विर्थ ऑफ यॉर जॉब तो फ्रेंज मैं आपको बता दूं कि जब हम इस मेशीन से जिरो डिग्री में कटिंग करेंगे तो रिक्टेंगुलर पीस जो है हम 100 इंटू 96 सेंटीमेटर का काट सकते हैं स्केयर पीस जो है 119 इंट का और एल प्रोफाइल जो है वह हम 130 इंट की कटिंग कर सकते हैं और जब हमने 45 डिग्री में कटिंग करना है तो हम रिक्टेंगुलर पीस जो है 107 इंट का और स्केयर पीस 110 इंट का और एल प्रोफाइल जो है 115 इंट का हम जो है कटिंग कर सकते हैं इससे और फ्रेंड्स मैं आपको बता दू ये मशीन का जो वेट है वो 15 kg वेट है वेरी इजी तो कैरी इसको करी करके आप कहीं पर भी इजी ले जा सकते हैं तो फ्रेंड्स अब मैं जो है इस मेशीन को आपको स्टार्ट करके दिखाती हूं कितना पावर फिर मशीन ये करके दिखाते हैं इसकी पावर का जो है आपको दिखाती है उचला करते हैं तो देखा फ्रेंड्स बोश के दुआरा कितना ये पावर फिर मशीन बनाया गया है तो फ्रेंड्स आपको मेरा आज कर के दिखाती हैं इसका लेटेस प्रैस जरूरर कीजैगा और वीदियो ये अच्छे लगा होगा यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तहो इसको लाइक जरूर कीजिएगा और जादए से सादा अपने फ्रेंड्स में श्यर कीजिएगा फ्रेंड्स इस प्रुड़क् आपको जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूँगी Friends, यदि आप इस प्रोडक्ट को खीबना चाहते हैं इसका लेटेस प्रैस जाना चाहते हैं तो मेरा WhatsApp नमबर नीचे दिया हुआ है आप मुझे WhatsApp पे संपर कर सकते हैं Friends, यदि आप इसकी delivery घर बैटे पाना चाहते हैं तो आप मुझे WhatsApp पे contact कीजिएगा हम लोग इसकी delivery आपको आल ओवर इंडिया दे सकते हैं So, thank you friends for watching my videos Have a nice day, be safe, take care, bye-bye